तो चलिए दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं उस एरा की जहाँ पे वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो जाती है और बिना भारत की मर्ज़ी के ब्रिटेन चाहता है कि हम भी उसका सपोर्ट करें। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हमारे जो फ्रीडम फाइटर, जो नेशनल लीडर्स थे, उनका क्या व्यू पॉइंट था वर्ल्ड वॉर टू को लेके। जैसे कि हम लोगों ने वर्ल्ड वॉर वन के बारे में बात की थी, तो हमने देखा था कि अलग-अलग ग्रुप्स या अलग-अलग आइडियोलॉजीज़ जो हमारे देश में उस समय थीं ऑफ आर नेशनल लीडर्स और फ्रीडम फाइटर्स, जिसमें वर्ल्ड वॉर वन में हमने ब्रिटेन का सपोर्ट किया सिर्फ इस चीज़ को सोच के कि जब ये चीज़ ख़त्म होगी, हमें जो चीज़ चाहिए, जो हमें स्वतंत्रता चाहिए, वो हमें वो लोग दे देंगे। मगर ऐसा नहीं हुआ। तो वर्ल्ड वॉर वन में हम इस चीज़ के भुगत भोगी थे। तो अब वर्ल्ड वॉर टू में हम ये गलती वापस दोहराने की कोशिश करेंगे या नहीं, आइए इसको जानते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट सितंबर 1939 का टाइम, फर्स्ट सितंबर 1939 को जर्मनी अटैक कर देता है पोलैंड पे, जिससे सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हो जाती है। फर्स्ट सितंबर को जैसे ही अटैक होता है, थर्ड ऑफ सितंबर 1939 को ब्रिटेन भी वॉर को डिक्लेयर कर देता है अगेंस्ट जर्मनी। और क्योंकि उस समय भारत ब्रिटिश गवर्नमेंट कहलाता था या ब्रिटिशर्स के अंदर आता था, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये भी डिक्लेयर कर दिया कि इंडिया का हमें पूरा सपोर्ट है इन दिस वॉर। मगर मुद्दा ये था कि इंडिया या इंडियन नेशनल लीडर्स का जो पूरे भारतवासियों को रिप्रेजेंट करते थे, उनका ओपिनियन तक लेना उन्होंने ज़रूरी नहीं समझा। तो यहाँ पे कांग्रेस जो है उसको बट ऑब्वियसली ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आई कि आपने किस तरीके से एक यूनिलैटरल एक्शन ले लिया और हमसे कंसल्ट भी नहीं करा। तो यहाँ पे जो इंडिया है उसने एक ऑफ़र किया कि अगर आपको वॉर एफर्ट्स में हमारा सपोर्ट चाहिए, हमारा कोऑपरेशन चाहिए, तो इसके लिए दो बेसिक कंडीशंस आपको फुलफिल करना पड़ेगी। पहली, वॉर ख़त्म होने के बाद एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कन्वीन की जाएगी जो फ्री इंडिया का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर डिटरमाइन करेगी। तो पहला कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिमांड। दूसरा, इमीडिएटली आपको एक जेन्युइनली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट बनानी पड़ेगी सेंटर लेवल पे, जो हमें ये दर्शा सके कि आपकी पूरी इच्छा है इस वॉर को ख़त्म करने के बाद भारत छोड़ के जाने की और भारत को स्वतंत्र करने की।
बट ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पे जो उस समय के वॉइसरॉय थे वो कौन थे? वो लिनलिथगो थे। उनको वो बात बिल्कुल पसंद नहीं आई और उन्होंने उस ऑफर को पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया। फिर जाके मीटिंग होती है वर्धा में, जैसा कि कांग्रेस के सेशंस होते थे। तो यहाँ पे ऑफिशियल कांग्रेस की पोजीशन को अडॉप्ट करने के लिए वर्धा सेशन कंडक्ट किया जाता है। मगर इस वर्धा सेशन को कंडक्ट करने के पहले हमारे जो नेशनल लीडर्स थे उनके ओपिनियन जानने के लिए एक मीटिंग बैठाई जाती है जहाँ पे उन सबके ओपिनियन पूछे जाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले गांधी जी से पूछा जाता है कि आपको क्या लगता है वर्ल्ड वॉर टू में हमें ब्रिटेन के साथ क्या करना चाहिए, मार दिया जाए या छोड़ दिया जाए। तो गांधी जी की पूरी सिंपैथी ब्रिटिशर्स के साथ देखने को मिलती है। इनफैक्ट वो तो ये कहते हैं कि मेरा अनकंडीशनल सपोर्ट ब्रिटेन को रहेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि वो अगेंस्ट थे फासिस्ट आइडियोलॉजी के। यहाँ पे आपको ये समझने की ज़रूरत है कि वो ब्रिटेन के साइड में नहीं थे, मगर वो फासिस्ट आइडियोलॉजी के अगेंस्ट में थे। तो क्योंकि ब्रिटेन भी उस समय फासिस्ट आइडियोलॉजी के अगेंस्ट लड़ रहा था, इसीलिए वो ब्रिटेन का सपोर्ट देने के लिए खड़े हो गए और अनकंडीशनल सपोर्ट अलाइड पावर्स को उन्होंने दे दिया। हालांकि उन्होंने क्लियर डिस्टिंक्शन भी बताया था कि डेमोक्रेटिक नेशंस जो हैं ऑफ वेस्टर्न यूरोप और जो टोटलिटेरियंस हैं, टोटलिटेरियन गवर्नमेंट जिसे कहते हैं, टोटलिटेरियन जैसे नाजीज, वो फासिस्ट हैं। इनका डिस्टिंक्शन गांधी जी ने कह दिया था। मुद्दे की बात है, ब्रिटेन का सपोर्ट करो अनकंडीशनल, ये इन्होंने कहा। अब आते हैं सुभाष चंद्र बोस और जवाहरलाल Nehru जी पे। सबसे पहले बात करते हैं सुभाष चंद्र बोस, और सिर्फ सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में हम बात नहीं करेंगे, हम जो दूसरे सोशलिस्ट थे उस समय, जैसे आचार्य नरेंद्र देव जी के बारे में, जैसे जयप्रकाश नारायण जी के बारे में। इनको जब वर्धा मीटिंग में इनवाइट किया गया इनके ओपिनियन जानने के लिए, तो इन्होंने कहा कि हमें कोई सिंपैथी नहीं है from the either side, Germany मरे तो मर जाए, ब्रिटेन मरे तो मर जाए, हमें दोनों से मतलब नहीं है। क्यों? क्योंकि उनका यह कहना था कि यहाँ पे दो इंपीरियलिस्ट पावर लड़ाई लड़ रही हैं, दोनों अपनी अपनी कॉलोनीज को स्टैब्लिश करना चाहती हैं, दोनों इस पूरे विश्व पे राज करना चाहती हैं, तो हमें इन दोनों से ही कोई वास्ता नहीं है। इसी कारण से इनका जो ओपिनियन है उसमें हमें नो सिंपैथी देखने को मिलेगा। इनफैक्ट इन्होंने तो ये कहा था कि ये बिल्कुल सही समय है अपनी फाइट को इमर्ज करने का, अपनी फाइट करने का, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लॉन्च करने का और फ्रीडम उनसे छीन लेने का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर हमें यहाँ पे सोशलिस्ट का देखने को मिलता है।
अब आइए थोड़े लिबरल लीडर के पास चलते हैं, जवाहरलाल Nehru जी का क्या कहना था। जवाहरलाल Nehru जी का इस पे बहुत ही औसम हमें कमेंट देखने को मिलता है। वो ना गांधी जी के सपोर्ट में थे या गांधी जी के फेवर में जो उन्होंने कहा उसको मानते थे, और ना सोशलिस्ट या सुभाष चंद्र बोस जी का मानना था इस वर्ल्ड वॉर टू को लेके उसको मानते थे। उनको इन दोनों के ही ओपिनियन बिल्कुल समझ नहीं आ रहे थे, क्योंकि उनके दिमाग में वो अपनी एक न्यूट्रल छवि बना के बैठे थे। वो बहुत ही ज़्यादा क्लियर थे कि एक होती है डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ और एक होता है फासिज्म। इन दोनों के बीच में आती है एक न्यूट्रलिटी जो जस्टिस तक हमें लेके जाएगी। और इनका ये मानना था कि इस फासिस्ट आइडियोलॉजी में और डेमोक्रेटिक वैल्यू के बीच में अगर मुझे कुछ चुनना हो जस्टिस को, तो वो जस्टिस ब्रिटेन की साइड मुझे देखने को मिलता है, या मैं कहूँ ब्रिटेन, फ्रांस और पोलैंड की साइड देखने को मिलता है। मगर उनका एट द सेम टाइम ये भी मानना था कि ब्रिटेन और फ्रांस जो है वो इंपीरियलिस्ट पावर है। तो यहाँ पे इनकी एक न्यूट्रल पोजीशन हमें देखने को मिलती है, इसीलिए यहाँ लिखा है justice on Britain side but war was between imperialist powers, hence no Indian participation till we are free, क्योंकि जब तक हम ही फ्री नहीं है तो हम आपको सपोर्ट कैसे करेंगे। और ये भी कहा था इन्होंने कि हम सीडीएम भी लॉन्च नहीं करेंगे क्योंकि फासिस्ट आइडियोलॉजी के भी अगेंस्ट हैं हम, तो हम आपको वीक नहीं करेंगे, मतलब ब्रिटेन को वीक नहीं करेंगे। तो यहाँ पे हमें Nehru जी और बोस की आइडियोलॉजी में डिफरेंसेस देखने को ये मिलते हैं कि दोनों ही सोशलिस्ट आइडियोलॉजी को बिलोंग करते थे, मगर उनका एटीट्यूड जो है वो अलग था। जवाहरलाल Nehru जी ने इंपॉर्टेंस दी ज़्यादा, टिल्ट दिखाया towards the Gandhi ji's view and Congress view, वहीं बोस पूरी तरीके से अलग चले गए।